नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है CRICKET KI KHABAR 18 में। आज हम IPL 2024 में सभी टीमों की संभावित रिटेंशन के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं कि कौन से खिलाड़ी बने रह सकते हैं और कौन नए चेहरों के लिए जगह बना सकते हैं। रिटेंशन क्या है? रिटेंशन का मतलब है कि टीमें अपने पिछले स्क्वाड से कुछ खिलाड़ियों को आगामी सीजन के लिए बनाए रखती हैं। महत्व: मुख्य खिलाड़ियों को बनाए रखना टीम की केमिस्ट्री और प्रदर्शन को बनाए रखने में मदद करता है। CSK, एम एस धोनी, रविंद्र जडेजा और ऋतुराज गायकवाड़। CSK अनुभव और नेतृत्व को महत्व देती है, खासकर धोनी के संभावित अंतिम सीजन में। MI, हार्दिक पांड्या, जसप्रीत बुमराह और सूर्यकुमार यादव, ये MI की सफल रणनीति का मूल हिस्सा हैं। RCB, विराट कोहली, मोहम्मद सिराज और Will Jacks, इनकी विस्फोटक बैटिंग लाइनअप में निरंतरता जरूरी है। DC, Rishabh Pant, Jake Fraser McGurk और अक्षर पटेल। DC इन खिलाड़ियों के इर्द गिर्द एक युवा कोर बना रहा है। KKR, श्रेयस अय्यर, आंद्रे रसेल और सुनील नरेन। अनुभव और ऑलराउंड स्किल्स KKR की रणनीति के लिए महत्वपूर्ण है। SRH, Pat Cummins, Heinrich Klaasen और अब्दुल समद। इन खिलाड़ियों को बनाए रखना उन्हें फिर से बनाने में मदद करेगा। PBKS, शिखर धवन, सैम करन और अर्शदीप सिंह। उन्हें स्थिरता प्रदान करने वाले खिलाड़ियों पर ध्यान केंद्रित करने की जरूरत है। जीटी, राशिद खान और शुभमन गिल। अपने स्टार खिलाड़ियों को बनाए रखना बेहद जरूरी है। RR, Sanju Samson, Jos Buttler, swing, Riyan Parag. क्योंकि राजस्थान की टीम में सब बड़े खिलाड़ी हैं, तो वह चाहकर भी सबको रिटेन नहीं कर सकेंगे। LSG, Quinton de Kock, Nicholas Pooran, Marcus Stoinis. Retention के फैसले किसी टीम के सीजन को बना या बिगाड़ सकते हैं। जैसे जैसे हम आईपीएल नीलामी के करीब पहुंच रहे हैं, सभी की नजरें इन टीमों की रणनीतियों पर होंगी। आपके पसंदीदा टीम को कौन से खिलाड़ियों को बनाए रखना चाहिए, हमें कमेंट में बताएं। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और आईपीएल की और अपडेट्स के लिए जुड़े रहें। देखने के लिए धन्यवाद। अगली बार तक अपने टीमों का समर्थन करते रहें और CRICKET का आनंद लें।